जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज Tips world पर मैं लेकर आई हूँ एक कप चने से बनी एकदम मज़ेदार और बहुत आसान सी एक रेसिपी। आप इसको झटपट बनाकर breakfast में भी इसको सर्व कर सकते हैं। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है और इसके लिए मुझे किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी है। सबसे पहले आप एक प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्च और एक कटोरी धनिया पत्ती को आप बारीक काट लीजिए। टमाटर और प्याज मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं। अब इनको काट कर आप एक प्लेट में निकाल लीजिए। आप अपने हिसाब से प्याज और टमाटर की मात्रा चाहें तो थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप काले चने लिए हैं। इनको मैंने दो से चार बार साफ पानी से धो लिया है। अब जब ये अच्छे से धुल गए हैं तब इसको मैंने रात भर के लिए पानी में रखकर भिगो लिया है। सुबह आप देखेंगे कि ये चने बहुत अच्छे से फूल कर डबल हो गए हैं। अब आप एक कप यहाँ पर मैंने चावल ले लीजिए। इसको भी तीन से चार बार साफ पानी से आप धो लीजिए और फिर इन चावल को आप दो घंटे के लिए पानी में ही भिगो कर रख दीजिए। इसके बाद अब आप एक मिक्सी जार ले लीजिए। अब इस जार में आप चने का पानी निकालकर चने और चावल का पानी निकालकर चावल को भी इसमें डाल दीजिए। अब इसमें आप प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, दो इंच अदरक का टुकड़ा इसमें काट कर डाल दीजिए और इसके बाद आप इसमें आधा कप गाढ़ा दही मिला दीजिए। अब इन सबको आप बिल्कुल महीन पीस लीजिए, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आपको इसमें थोड़ी परेशानी हो पीसने में, महीन करने में, तो आप थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी भी मिला सकते हैं। अब जब ये बिल्कुल महीन पिसकर तैयार हो गया है तब आप इस बैटर को एक बड़े बाउल में निकाल लीजिए। चने और चावल की मात्रा आप बढ़ाना चाहें तो वह भी बढ़ा सकते हैं। ये बैटर आप थोड़ा ज़्यादा भी पीस कर रख सकते हैं ताकि सुबह की भागदौड़ के समय ये झटपट बनकर आसानी से तैयार हो जाएगा। अब इस बैटर में आप स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच काले मिर्च, आधी चम्मच हींग भी मिला दीजिए। आप चाहें तो इसमें बारीक तिल भी मिला सकते हैं और इसको मिक्स कर लीजिए। अब आप एक पैन ले लीजिए, इसको मीडियम फ्लेम पर गरम कर लीजिए और एक कलछी की मदद से इस घोल को पैन पर पतला पतला फैला लीजिए। इस काले चने के डोसे को हल्का सा तेल लगाकर क्रिस्पी होने तक सेक लीजिए। जब ये अच्छे से सेक जाएगा तब आप इसको पैन पर ही चाहें तो इसको रोल कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें आलू का मसाले की स्टफिंग भी कर सकते हैं। अब एक प्लेट ले लीजिए, इसमें आप इसको सर्व कीजिए हरी तीखी चटनी के साथ। इसको आप बच्चों को शेजवान सॉस और टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, तब ये उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये हेल्दी सी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही झटपट और आसान सी बनने वाली रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा Tips world चैनल से जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।